असल में भगवान का मिलना उतना कठिन नहीं है, जितना हमारा सरल होना कठिन है, सरलता सबसे जादा कठिन है, सबसे अधिक कठिन है, सरल सुभाव, इतना सरल जो सरलता से विश्वास कर ले, एक और भक्ति की मैंने बात सुनी थी, वो घर में रहता, घर वाले उससे बड़े परिसान, क्योंकि वो कुछ नहीं करता था, केवल खाता था बस, खूब खाये और पड़ा रहे, अब जो खूब खायेगा तो करेगा का, जहां खाये वहीं लुड़क जाए, घर वाले उनका, निकल जाओ यहां से, दो ढाई सेर खाते हो एक बार में बैठकर, काम कुछ करते नहीं, विचारा अब जाए कहां, वो एक महत्मा दिखाई दिये मंदिर के बाहर बैठे, महत्मा बड़े तंदुरुस्त है, महत्मा होते ही प्रसन अपना मस्त, उसने सोचा कि यह खूब खाते होंगे, तब तो इतने तंदुरुस्त हैं, महत्मा बड़े रहो, मंत्र दे दिया, तुलसी माला पहना दिया, नाम रख दिया, कुछ नहीं, बस भगवान की पूजा आर्थी में, खड़े राकर, राम राम किया करो, और पंगत, बोले दो समय होती, खोब प्रेम से करो, तो मैं दो पंगत में, तुम चार पंगत में बैठो, कोई हर्जय नहीं, उसको लगा ये भड़ा, चा कुछ कर नहीं नहीं, खोब खाने को मिलना, मंदिर में रह गया, पर उसे क्या पता कि यहां भी मुसीबत आएगी, एक दिन सबेरे से कुछ बने ही नहीं, भंडार में साव, ऐसे ही चूले पड़े, ठंडे, कुछ नहीं, महराज आज कुछ बनेंगा, अरे बोले तुम्हें बताना, आज एक आदसी है, तो बोले एक आदसी का मतलब ना कुछ बनेंगा, ना कुछ मिलेंगा, तो वो बोला हमको भी नहीं मिलेगा बोले हाँ तुमें भी बोले चेला बहुत है उनसे कराओ हमको काहे को बोले नहीं वो तो करने ही पड़ेगा तुमें तो बोले हमें अगर आज एक अदसी करा दी तो हम तो दूआदसी देखा ही नहीं पाएंगे आजी साम तक समाम तो महत्मा बोले वही बहुत कठिनाई है महराज में भोजन के बिना नहीं रह सकता महत्मा बोले तु आस्रम में तो बनेगा नहीं तुम बना लोगे अरे बोले मरता क्या नहीं करता हम सब बना लेंगे मात्मा बुले जा भंडार से सामगरी ले लो अब सुने ढाई सेर, आटा, आलू, नमाक, मिर्च, मसाला, घीर जो कुछ तो लेकर मात्मा बुले देखो तुम वैश्णा हो गयो वैसे तो नहीं बनाना चाहिए भोजन लेकिं चलो प्रसाद बुद्धी से गिरन करना भगवान को भोग लगाना ठीक है माला जी, जल्दी जल्दी में उसने सामान समेटा, का वहाँ जाना नदी किनार इस पेड़ की नीच, हाँ, पहुँच गया अब जैसा बना विचारे से वैसा भोजन बनाया, आलू का चोखा और सब गोड़ भी तब तयार करके, इतना आना ही चाहिए था भूख और लगाई रोज तो बना बनाया मिलता था आज तो बना ना पड़ा अब याद आया गुरु जी ने कहा था भगवान को भोग लगा ले मेरे भोजन का भोग लगा नहीं आये भगवान, तो क्या बूला? आज मनी अर घाना आर थी, यहाँ यही महमानी रूखी रोटी पाओ प्रेम से पियो नदी का पानी राजा नाम आईये, प्रवु राम आईये मेरे भोजन का भोग लगा मुले यहाँ तो नदी का पानी रूखी रोटी आना है तो जल्दी आजाओ हमको भूख लग रही है भगवान नहीं आये तो बोला पूरी और पकोडी भगवन सेवक ने न बनाई और मिठाई तो है यह नहीं फिर भी नहीं आये भगवान तो एक सरल्ता से बात कही उस पर रीज गए प्रवु बोले सुनो हम समझ गए आप इसलिए नहीं आले कि रूखी रोटी खाने काई को जाए नदी का पानी मंदिर में तरह तरह के बेंजन मिलेंगे तो भूला भगवान उस धोके में मत रहना वहां से जान बचा के हम ही आए है भूल करोगे यदि तजदोगे भोजन रूखे सूखे एक आदसी आज मंदिर में बैठे रहोगे भूखे राजाराम मंदिर में एक आदसी है यहीं आजाओ इस सरल था पर नवम सरल अमम भरोस की भगवान आएंगे भगवान प्रकट हो गए लेकिन भगवान भी कम कौतु की नहीं जितना वो सरल भगवान वैसी लीला करने को तया अकेले नहीं आए सीता समारो पितवाम भा राम भाम भी से जाने का श्री सीता राम जो देखा तो भगवान की सुन्दर था स्री सीता मैं याग देखकर परसन तो बहुत हुआ लेकर उदास हो गया गुरू जी ने तो एक भगवान के लिए कहा था ये तो दो आए हैं अब कभी भगवान की तरफ देखे कभी रोटियों की तरफ देखे भगवान ने का क्यों आ गए ना मुले हम आ गए सो तो ठीक है लेकर अब जो है तो ने बैठो भगवान बहुत है क्यों क्या हुआ बहुत है कुछ नहीं हम तो सोच रहे थे कि एक का इंतिजाम करना है लेकर आप दो आए हो तो कोई बात ने थोड़ी बहुत तो एक आदसी आप कराई दोगे हमारी जो कुछ है आप बिरा जो भगवान बैठ गए कितनी सरलता से इन कथाओं पर विस्वास करना कठिन होता है क्योंकि हम लोग सरल नहीं है भगवान सरी सीता राम जी बैठ गए उनके सामने पर उस दिया करने लगा मैं कुछ भूखा तो रहा रहूं लेकिन आपको देखकर लगा बहुत अच्छा पर एक काम करना अब मैं समझ गया कि आप दो आते हो मैं इंतियाम और ज़्याद करके रखूंगा अगली एक आदसी को लेकिन इतना इतना परेशान मत करने जल्ली आजाना भगवान मुले आजाए उसने आकर गुरू जी से कुछ नहीं का इतना सरल था वह तो समझता था भगवान आते ही ऐसे ही होंगे अगली एक आदसी को भुला कि गुरू जी कुछ सामान बढ़वाओ गुरू जी बुले क्यों बुले वहाँ दो भगवान आते गुरू जी ने सोचा भूखा रहा होगा इसलिए कहरा का बढ़ा दे बढ़ा दे एक से राटा और सामान बढ़ा दो आवो साड़े तीन से राटा लेकर और सब बनाया उसने और बुलाया भगवान तो इंतजार ही कर रहे थे जैसे उसने का राजा राम आईए अब कहने लगा सीता राम आईए मेरे भोजन का भोग लगाईए ओ मेरे भोजन का भोग और सही बात जैसे ही पुकारा भगवान प्रकट हो गए लेकिन राम बाम दिस्यान की लखन दाहिनी हो दक्षने लक्षमनो यस्यवामे चजनकात मजा और जोस ने तीन को देखा बुला हद हो गई एक को बुला तो दो आते और दो का इंतिजाम करो तो तीन आते ये कौन है भगवान मुले ये हमारे छोटे भाई है छोटे भाई सच मुश है लगते तो नहीं, न स्वरूप से न सुभाव से कहीं से पकल दाये क्या कोई भलाई है, नहीं, हमारे छोटे भाई है ऐसी क्यों गहते हैं? छोटे भाई है तो हदो जोड़कर लुड़ा प्रभु बुरा नहीं छोटे भाई हैं सि अच्छा अब आ गए तो कोई बात नहीं लेकिन एक बात बताओ हमने ठाकुर जी के भोग का ठेका लिया है कि ठाकुर जी के खानदान भर का गुरु जी ने खादा भगवान को भोग लगा न दो आए अब यह भाई साब आ गए अब राम जी खूब होंसे जान की वह यह खूब लक्षमा जी को लगे का अच्छी जगए ले आए भगवान क्या स्वागत हुआ है आते ही आते लेकिन वो बोला क्या काऊं भूखा बले ही रह जाओं लेकिन आप लोगों को देखकर मुझे बड़ा अच्छा लगता अब बैठो आप तीनों ही बैठो पाओ जो कुछ है एक ही ज़्यादा है दो का इंतिजाम तो है ही पाया कुछ मिला भगवान खूब हसते ने लक्षमा जी भी बहुत बना अब जब चलने लगे तो बार बार चरणों में सिर रखे आखों में आसु आ जाए लगते हैं बड़ी सुन्दर लेकिन एक काम करो अगली एक हादसी को अभी से बता जाओ कितने आओ ताकि उतने ही हम इंतिजाम कर लें बस यही जहन्जटे बाकी और कोई जहन्जटे पहले से बता दिया करो कितने हो तो वैसे ही इंतिजाम करें भगवान बोले हम आजाएंगे हम आ जाएंगे आयक तो भी नहीं का गुरू जी से सोचा कुछ दिन तो आराम से भी थे अब अगली फिर एक आदसी गुरू जी बुला जी एक आदसी है फिला बुला है उदास क्यों हो अरे बुले महराज वहां बहुत लोग आते है तो क्या करें भुले हमारा साथ से राटा करो कम से कम साथ से अउसी हिसाब से सब सामान गुरू जी समझगे इतना तो ये खा नहीं सकता ये बेचता होगा जरूर गुरू जी बुले साथ नहीं आठ सीर दे दो ले जाने दे शेए अब पीछे पीछे चलेंगे देखते हैं क्या करता है ले गया सारा सामान पर ये भक्त भी बड़ा विचित सरलादमी आज इसने सामगरी रख ली भोजन बनाया नहीं सोचने लगा पहले बुला कर देख लूँ कितने हैं उसे साब से बनाऊंगे भोजन बनाया नहीं हो पहले ही बुला नहीं लगा राजा राम आई ये सीता राम आई लच्मन राम आई मेरे भोजन का भोग लगाई ये ओ मेरे भोजन का जब जंगल में भक्त ने कीनी प्रेम पुकार तब तांचन में प्रगटभो दिव्य राम दरवार जो पुकारा तब भगवान स्री सीता राम जी भरत जी लक्षमन जी सत्रगुंडी हनुमान जी साब और जो इसने देखा सुल जय हो लेकन एक बात सुन लो क्या एक को बुलाये तो दो आए दो का इंतजाम किया तो तीन आए आज तो हद कर दी साब एकट लेकन हमारी भी बात सुन लो क्या हमने भोजन बनाया ही नहीं वो रखा सामा सो बनाओ और खाँ भगवान मुले क्यों तुम को नहीं बनाते हैं उले जब हमें मिलने ही नहीं है तब बनाने से क्या लाग आप ही बना और पाओ मोते नहीं बनत बनाए भोजन आप बनाव हु अपने बहुत दिनन संग पाए मोते नहीं बनत बनाए तुम नहीं तजत सुबानियां अपनी हम केते समझाए हमने कितना समझाया आप अपनी आदत छोड़ते नहीं हो आज तो हद कर दी नर नारन की कौन कै हनवान जी की और देखकर बूला एक बानर भी संग लाए एक बानर हू संग लाए मोते नहीं बनत हमसे नहीं बनता है पृत्म दिवस भोजन के हित आसन जब मैंने लगाई उदर न मैं भर सके उसीये जब सनमुक आई फिर बिनीत आए भाई पर भाई और निराहार ही रहो आज मुह परत दिखाई भगवान को बसे बोला हसने से काम नहीं चलेगा बनाओ लगाओ शुरुआत करो बैठी आप रक्ष के नीचे भगवान मोले भाई भक्त की राजी आज बनाओ भोजर विवस्था किसने समाली विश्व भरण पोसन कर जोई ताकर नाम भरत असो श्री भरत जी भंडारे बनाने लगे चुनके लकडी लखन लाल लाने लगे पूछते पूछ से आंजने ये चोका को और हाथों से बोता लगाने लगे चेते चूले इधर और उधर सत्रुह साग भाजी अमनिया कराने लगे और स्वेम जान की मता आकर बैठी तो सीता मैया को बैठे देखा तो अनेक सिद्ध महत्मा प्रकट हो गए मैया हमें भी प्रसाद मिले अब ये तो आँख बंद किए वेठा था पूँचा कि आँख बंद क्यों कि ये वेठे बोले जब मिलना ही नहीं है तो हम बनते हुए बीरद्र नहीं देख सकते कि किसी और को मिले आवाज nejस वी तो आख खोली तो कई महात्मा दिखाई दिए पुले थोड़ा भहुत कुछ भजता भी ये नहीं मचने देंगे पाके संकेत शक्ती का यत्थे वहां अश्ट सिध्धी और नाव निधिके आने लगे श्री भरत जी भंडारे बनाने लगे गुरु जी आये पीछे से के देखें ये सामान का क्या करता तो गुरु जी को कोई न दिखें चेला बैठा दिखें और सामान रखा दिखें गुरु जी आये बच्चा क्या हो रहा है बोले गुरु जी भले आए देखो कितने भगवान मेरे पीछे लगा दिये आपने इतने बैठें गुरु जी बोले हमें तो कोई नहीं दिख रहा है सामान दिख रहा है तुम दिख रहा है अब भगवान मुस्कुराई तो रोकर बोला कि ये दोरी मुसीवत है एक तो गुरु जी ने तो करा नहीं पाई आज आज आपने हमारी पूरी एकादसी करा दी और उस पर भी गुरू जी को पता नहीं लगने दे रहे हो इनको भी दिखो भगवान बोले उन्हें नहीं दिखेंगे क्यों नहीं दिखोगे वो तो हमारे गुरू जी है हम तो कुछ नहीं जानते हैं वे तो सब कुछ जानते हैं इतने महान है भगवाने का इसमें कोई संदेह नहीं तुम्हारे गुरु बहुत महान है तुम्हारे गुरु बहुत योग विद्वान है भजनानंदी है फिर भी मैं उन्हें नहीं दिखूँगा तुम को ही दिखूँगा तुम पूरी तरह आयोग ये तो भी क्यों आकर क्या बात है उन्हें तुम्हारे गुरू जी में सब भी शिष्टाएं हैं लेकिन जितने सरल तुम हो वो सरल नहीं है और मैं तो सरल के लिए सरलता से मिलता हूँ नवम सरल सबसन चलहीना गुरू जी ने पूँचा कि क्या बात है तो चुला उला भगवान ऐसे कह रहे हैं जिए आप सरल नहीं हो और गुरू जी को इस बात पर रोना आ गया कि सच मुझ सब कुछ जीवन में मिला लेकिन सरलता नहीं मिली और जिस से भगवान मिलते थे वही नहीं मिला अब गुरू जी भाव व्यवल होकर रोने लगे तो भगवान प्रकट हो गए और उनको दर्शन दिया भगवान तो इस सरलता पर रीचते हैं इसलिए भगवान ने का नवम सरल सबसन चलहीना मम भरोस ही हरस नतीना झाल झाल झाल